मध्य प्रदेश में विधानसभा की सभी 230 सीटों पर तस्वीरें साफ हो चुकी है। बीजेपी ने अब तक की सबसे बड़ी ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए एक सीटों पर परचम लहराया है। वहीं कांग्रेस अब छियासठ सीटों पर ही सिमट कर रह गई है, एक सीट अन्य के खाते में आई है। इसी बीच हम आपको मध्य प्रदेश की 10 सबसे हॉट सीट के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनकी चर्चा प्रदेश प्रदेश में तो सही दूर दूर तक हो रही है। बता दें कि सबसे पहले बुदनी विधानसभा की हम बात करेंगे, जहां पर खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनावी मैदान में थे। सीहोर जिले की बुदनी विधानसभा सीट मध्य प्रदेश की सबसे हॉट सीटों में से एक है। यहां से बीजेपी की ओर से खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चुनावी मैदान में थे। इस सीट की सबसे खास बात यह रही कि बिना प्रचार किए ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को प्रचंड जीत मिली है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यहां से एक लाख से अधिक वोटों से जीते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुदनी में कांग्रेस के विक्रम मस्ताल को करारी शिकस्त दी है। शिवराज सिंह चौहान बुदनी में सिर्फ नामांकन दाखिल करने के लिए गए थे, इसके बाद वो प्रचार के लिए नहीं गए। वहीं समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार मिर्ची बाबा को बुदनी में सिर्फ 136 सीट 136 वोट ही मिल पाए हैं। बता दें कि शिवराज सिंह चौहान पहली बार बुदनी से 1990 में विधायक बने थे। और चलिए दूसरी सीट की बात करेंगे। दूसरी सबसे हॉट सीट नरोत्तम मिश्रा यानी कि दतिया विधानसभा सीट थी। यहां से बुदनी के बाद दतिया विधानसभा सीट भी प्रदेश की सबसे हॉट सीटों में शुमार थी, क्योंकि यहां से सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के सिपहसालार और मध्य प्रदेश के गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा चुनावी मैदान में थे। लेकिन इस बार नरोत्तम मिश्रा 7,742 मतों के अंतर से चुनाव हार गए हैं। राजेंद्र भारती ने इस सीट पर कांग्रेस का परचम लहराया है। राजेंद्र भारती को इस बार अट्ठासी हजार नौ सौ सतहत्तर वोट मिले हैं। वहीं दिग्गज बीजेपी नेता नरोत्तम मिश्रा को इक्यासी हजार दो सौ पैंतीस ही वोट मिले हैं। ऐसे में कांग्रेस के राजेंद्र भारती ने नरोत्तम मिश्रा को सात हजार सात सौ बयालीस वोटों के अंतर से हरा दिया है। और इससे पहले यानी कि 2018 के विधानसभा चुनाव में भी इसी सीट पर बीजेपी ने नरोत्तम मिश्रा को ही चुनावी मैदान में उतारा था, तब डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा की जीत हुई थी।
और चलिए बात करेंगे इंदौर एक विधानसभा सीट की। मध्य प्रदेश की जिन विधानसभा सीटों के नतीजों में लोगों ने सबसे अधिक दिलचस्पी दिखाई है, उनमें से एक इंदौर एक विधानसभा सीट भी शामिल है। इस सीट से बीजेपी ने अपने कद्दावर नेता और पार्टी के महासचिव कैलाश विजयवर्गीय को उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा था। उनके सामने कांग्रेस के संजय शुक्ला, यानी कि जो सिटिंग विधायक है, वो चुनावी मैदान में थे। इस सीट पर कैलाश विजयवर्गीय ने सिटिंग विधायक संजय शुक्ला को बुरी तरीके से हरा दिया है। बीजेपी ने कैलाश विजयवर्गीय को इंदौर एक सीट से भले ही चुनावी मैदान में उतारा था, लेकिन उनका असर यहाँ तक हुआ कि इंदौर में कांग्रेस सभी नौ सीटों पर साफ हो गई, यानी कि सभी नौ सीटें हार गई। इन नौ सीटों पर कांग्रेस बहुत बड़े अंतर से हारी है। बता दें कि इंदौर जिले में विधानसभा चुनाव के परिणाम काफी चौंकाने वाले रहे हैं। जिले की सभी सीटों से कांग्रेस का पत्ता साफ हो गया है। बीजेपी ने सभी नौ सीटों पर कब्जा कर लिया है और यहाँ जो खाई कांग्रेस ने बनाई है, उस अंतर को पाट पाना अब कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती बन गई है। और चलिए बात करेंगे अब राजधानी भोपाल की मध्य विधानसभा सीट की। राजधानी भोपाल की मध्य विधानसभा सीट भी काफी चर्चा का विषय रही है। यहाँ से हॉट सीट भी इसे कहा जाता है, क्योंकि यहाँ कांग्रेस के दिग्गज नेता आरिफ मसूद चुनावी मैदान में थे। कांग्रेस प्रत्याशी आरिफ मसूद ने लगातार राजधानी भोपाल की मध्य सीट से दूसरी दफा जीत दर्ज की है। उनके सामने बीजेपी के पूर्व विधायक ध्रुव ध्रुव नारायण सिंह थे, लेकिन वह भी आरिफ मसूद को हरा नहीं सके हैं। आरिफ मसूद ने 16,233 वोटों के बड़े अंतर से जीत दर्ज की है। दरअसल यह विधानसभा सीट भी 2008 में अस्तित्व में आई थी और खास बात यह है कि भोपाल की सबसे हॉट सीट मानी जाने वाली मध्य विधानसभा सीट पर दूसरी दफा आरिफ मसूद ने कब्जा किया है। शुरुआती दो चुनाव यानी कि 2018 और 2013 में यहां पर बीजेपी ने अपना परचम लहराया था, लेकिन 2018 के चुनाव में यहां से कांग्रेस ने बीजेपी को बड़ा झटका दिया था और उसके बाद से कांग्रेस ने इस सीट पर को, को अपने कब्जे में ले लिया है। इस बार भी बीजेपी को यहां सफलता नहीं मिली है। और चलिए बात करेंगे नरेला विधानसभा सीट की। भोपाल की नरेला विधानसभा सीट से मंत्री विश्वास सारंग ने जीत का चौका लगाया है।
भोपाल ज़िले की नरेला विधानसभा सीट पर विश्वास सारंग ने कांग्रेस के मनोज शुक्ला को चौबीस हज़ार एक सौ निन्यानवे मतों से हराकर जीत का चौका पूरा कर लिया है। विश्वास सारंग को एक लाख तेईस हज़ार चार सौ अठासी वोट मिले, जबकि कांग्रेस के मनोज शुक्ला को निन्यानवे हज़ार दो सौ नवासी ही वोट मिल पाए हैं। इससे पहले तीनों बार यहाँ से बीजेपी के विश्वास सारंग चुनकर विधानसभा पहुँचे और उन्हें कैबिनेट मंत्री बनने का भी सौभाग्य प्राप्त हुआ। एक प्रकार से यह सीट उनका गढ़ बनती जा रही है। 2018 में पहली बार अस्तित्व में आई नरेला विधानसभा सीट से बीजेपी के विश्वास सारंग ने भोपाल के महापौर रहे सुनील सूद को 3000 से अधिक मतों से हराकर पहली दफा यहाँ से विधायक बने थे और इस बार परिपक्व हो चुके विश्वास सारंग ने सुनील सूद को फिर से 24,000 से अधिक मतों से करारी मात देकर उनका राजनीतिक करियर पर ही विराम लगा दिया है। और चलिए बात करेंगे सुरखी विधानसभा सीट की। सुरखी विधानसभा सीट प्रदेश की कई हाई प्रोफ़ाइल सीटों में से एक है। यहाँ से केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेहद करीबी माने जाने वाले और शिवराज कैबिनेट में मंत्री रहे गोविंद सिंह राजपूत चुनावी मैदान में थी। इस सीट पर गोविंद सिंह राजपूत ने कांग्रेस के नीरज शर्मा को करीब 2200 मतों के बड़े अंतर से हराया है। हालाँकि शुरुआती रुझानों में कांग्रेस प्रत्याशी नीरज शर्मा आगे चल रहे थे, लेकिन दोपहर के बाद गोविंद सिंह राजपूत ने बढ़त बनाई और आगे निकल गए। और चलिए बात करेंगे अब सोनकच्छ विधानसभा की। यहाँ के आंकड़े भी हम आपको बता देते हैं। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के नतीजे काफी चौंकाने वाले रहे हैं। बीजेपी ने दो तिहाई बहुमत हासिल करके इतिहास रच दिया है। वहीं कांग्रेस के कई दिग्गजों को इस बार हार का सामना करना पड़ा है। वहीं देवास ज़िले की पाँचों सीटों पर बीजेपी ने बम्पर जीत दर्ज की है। सोनकच्छ विधानसभा सीट से पूर्व मंत्री और कांग्रेस के कद्दावर नेता सज्जन सिंह वर्मा करीब पच्चीस हजार से अधिक वोटों से हार गए हैं। बीजेपी प्रत्याशी राजेश सोनकर ने पच्चीस हजार चार सौ सैंतीस वोटों से सज्जन सिंह वर्मा को हरा दिया। बता दें कि सोनकच्छ विधानसभा सीट से साल 2018 में कांग्रेस की तरफ से सज्जन सिंह वर्मा और बीजेपी की तरफ से राजेंद्र फूलचंद वर्मा चुनावी मैदान में थे। उस समय सज्जन सिंह वर्मा ने फूलचंद वर्मा को करारी शिकस्त दी थी, लेकिन इस बार राजेश सोनकर ने सज्जन सिंह वर्मा को करारी शिकस्त दी है।
और चलिए अब बात करेंगे मध्य प्रदेश की उस सीट की जो सर्वाधिक चर्चा का विषय रही, यानी कि हरदा विधानसभा सीट। हरदा विधानसभा सीट में काफी बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। यहां से कृषि मंत्री कमल पटेल को कांग्रेस प्रत्याशी ने हरा दिया है और इस हार ने सभी को चौंका दिया है। हरदा विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी डॉक्टर आर के दोगने ने बीजेपी प्रत्याशी और प्रदेश में कृषि मंत्री कमल पटेल को करीब 870 मतों से हराकर सभी को चौंका दिया है। बता दें कि हरदा विधानसभा सीट को बीजेपी की का गढ़ माना जाता है और इस सीट पर शिवराज सरकार में मंत्री कमल पटेल दो दशक से जीतते आए हुए हैं। हालांकि यहां मतदाता ने इस बार बाजी पलट दी। 2013 के विधानसभा चुनाव में भी इस तरह का उलटफेर देखने को मिला था, जब डॉक्टर रामकिशोर दोगने ने बीजेपी नेता कमल पटेल को हरा दिया था। हालांकि कमल पटेल ने 2018 के विधानसभा चुनाव में उस हार का बदला लिया, लेकिन अब 2023 के रण में एक बार फिर से कमल पटेल को हार का सामना करना पड़ गया है। और चलिए सबसे बड़ी बात आपको ये बता दें कि ये जो लहार विधानसभा सीट है जहां की हम बात करने जा रहे हैं, चर्चा करने जा रहे हैं, वो सबसे हॉट सीटों में से एक मानी गई है, क्योंकि यहां से मध्य प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह चुनाव हार चुके हैं। मध्य प्रदेश की राजनीति में डॉक्टर गोविंद सिंह का नाम दिग्गज नेताओं में शुमार है, लेकिन इस चुनाव में कांग्रेस के दिग्गज नेता और नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह को चुनावी हार का सामना करना पड़ा है। वे अभी तक के लहार सीट से सात दफा के विधायक रह चुके हैं, लेकिन इस बार उन्हें बीजेपी प्रत्याशी अमरीश शर्मा ने हरा दिया है। बता दें कि भिंड जिले की लहार विधानसभा सीट प्रदेश की हॉट सीटों में से एक मानी जाती है और यहां से बीजेपी की तरफ से अमरीश शर्मा और कांग्रेस से नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंद सिंह चुनावी मैदान में थे। बीजेपी की अमरीश शर्मा ने कांग्रेस के डॉक्टर गोविंद सिंह को बारह वोटों से हराकर शानदार जीत दर्ज की है। बता दें कि कांग्रेस सरकार में गोविंद सिंह ने कई बड़े मंत्रालयों की जिम्मेदारी संभाली है। मध्य प्रदेश में उन्हें पार्टी ने नेता प्रतिपक्ष बनाया। हालांकि पिछले कुछ समय से पार्टी में चल रही गुटबाजी के चलते उन्होंने मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था और वे नगरीय निकाय चुनाव में पार्टी द्वारा मनमानी ढंग से टिकट बांटे जाने से भी खफा चल रहे थे। फिलहाल बीजेपी के नेताओं से बढ़ रही उनकी नजदीकियों से कई तरह के कयास भी लगने लगे हैं।
और चलिए प्रदेश की दसवीं सबसे बड़ी हॉट सीट के बारे में बात कर लेते हैं, डबरा विधानसभा की। ग्वालियर जिले की डबरा विधानसभा सीट पर पूर्व मंत्री इमरती देवी चुनाव हार गई हैं। ये सीट भी प्रदेश की सबसे हॉट सीटों में से एक मानी जाती है, क्योंकि यहाँ से सिंधिया समर्थक और पूर्व मंत्री इमरती देवी चुनावी मैदान में थी। उन्हें कांग्रेस के सुरेश राजे ने बाईस वोटों से हरा दिया है। इमरती देवी लगातार दूसरी दफा यहाँ से चुनाव हारी है। सिंधिया समर्थक इमरती देवी ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ कांग्रेस छोड़कर बीजेपी ज्वाइन की थी। बताया जाता है कि सुरेश राजे और इमरती देवी दोनों रिश्तेदार हैं। सुरेश राजे 2020 में हुए उपचुनाव में जीतकर विधानसभा पहुँचे थे। वे उस समय बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए थे, जब इमरती देवी कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आई थी। उपचुनाव में राजे ने इमरती देवी को ही हराया था। तो ये वो 10 सीटें थी जिनकी चर्चा प्रदेश में सर्वाधिक रही। वहीं मध्य प्रदेश में प्रचंड जीत के बाद बीजेपी में मुख्यमंत्री के चयन को लेकर भोपाल से लेकर दिल्ली तक हलचल मची हुई है। बीजेपी के सभी केंद्रीय पदाधिकारी और मंत्री दिल्ली पहुँच चुके हैं। आज देर शाम तक बीजेपी संसदीय दल की बैठक हो सकती है और बैठक में मुख्यमंत्री का नाम भी फाइनल किया जा सकता है।